हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कोब्रमें दीपक की असिलियत की भनक लगी तो पुलिस इसकी जाच परताल में जुड़ गई आखिरकर पुलिस ने साफ पकड़ने के बहाने जिले में मादग परधातों की तसक्री करने वाले दीपक से इनको दस्तयाब कर लिया और उसे गनता से पूछना शुरू की पुलिस की पूछनाच में उसने अपने आपको ड्रक सप्लायर बताया वही पुलिस ने उसके कबजे से देड़ किलो अफिम का दूद बरामत कर उसे गिरफतार कर लिया है शेहर कोतवाल उगमराच सोनी ने बताया कि दीपक से नाम के एक युवक को पूलिस ने गिरफतार किया है जो मुलत हा उदेपूर का निमासी है और बाड मेर मेर में रहकर साँ पकड़ने का कारे करता है कोबरामैन के नाम से चर्चित भी है आरोपी युवक से नुदवतपूर के मेवार से बाड मेर जिले में ड्रक्स के सप्लाई करता था वही पूलिस असकरी के इस भंडा फोड के लिए आरोपी से पूछताश में जुड़ गई है बताया जा रहे कि आरोपी दीपक सेन की पतनी मध्य प्रदेश के नीमच में कॉंस्टिबल पत पर कारे रथ है आपको बता दे कि कोब्रा मैं दीपक सेन पिछले तीन चार वर्षों से बाड मेर में ही रहता था साप पकड़ने के अलावा वो जिले के आला अधिकारियों के साथ भी खांस पहचान बनाए रखकर समय समय पर आयोजित होने वाले आत्मरक्षा शिवरों में बाल बाली काउं को कराटे पूशों के गुर्ष सिखाने के साथ आत्मरक्षा की ट्रेलर के रूप में पहचान बनाए हुए था फिलाल पुलिस ने दीपक सेन से जांच परताल शुरू कर दी है वही तसकरी के कामें उसके साथ कौन-कौन शामिल है इस बारे में भी पुलिस आलोपी से पूशताश में जुड़ गई है जाबू टिवे के समाधाता से बात करते हुए शेहर कोतवाल उगमराज सोनी इन्होंने ये कहा कंपूल दंदा है डॉक्स का सप्लायर का सब्सक्राइब का मेवारे लाता है और यहां जागरू टीवे के बाड मेर से ठाकरा मेगवाल की रिपोर्ट